अपने लक्ष्य को ऊंचा रखो और तब तक मत रुको जब तक आप इसे हासिल नहीं कर लेते हैं। इसी विचार के साथ मैं Priya आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के करंट अफेयर की क्लास में। तो वीडियो शुरू करने से पहले इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को Subscribe करें और साथ में बेल आइकन को जरूर बजाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन की तरफ, जो था Which bank has won the twenty twenty Central Bank of the Year Award? किस Bank ने दो हज़ार बीस Central Bank of the Year का अवार्ड जीता है? तो हमारे ऑप्शन है Reserve Bank of India, Bank of Ghana, Bank of England, Reserve Bank of Australia. तो इसका सही ऑप्शन है option B, Bank of Ghana. Bank of Ghana ने Central Bank of the Year award दो हज़ार बीस जीता है। केंद्रीय बैंकिंग पुरस्कार हर साल केंद्रीय बैंकिंग समुदाय में उत्कृष्टता को पहचानने के लिए आयोजित किया जाता है। यह पुरस्कार का सातवां संस्करण था और समारोह वस्तुतः आयोजित किया गया था, वस्तुतः मतलब वर्चुअली। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है When was the World Food Day observed? विश्व खाद्य दिवस कब मनाया गया था? तो हमारे ऑप्शन है October sixteenth, October tenth, October fourteenth, October twelve. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए अक्टूबर सिक्सटीन। विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर दो हज़ार बीस को मनाया गया। यह दिवस उन्नीस सौ पैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन की नींव रखता है। यह उन्नीस सौ उन्यासी में पहली बार भूख के खिलाफ कार्रवाई के लिए दिवस के रूप में मनाया गया। चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है The centre plans to make India trans fat free by which year? केंद्र की योजना किस वर्ष तक भारत ट्रांस फैट मुक्त बनाने की है? तो हमारे ऑप्शन है twenty twenty five, twenty twenty three, twenty twenty two, twenty twenty one. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी ट्वेंटी ट्वेंटी टू। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में घोषणा की कि सरकार का लक्ष्य विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा निर्धारित लक्ष्य से एक वर्ष पहले दो हज़ार बाईस तक भारत ट्रांसफैट मुक्त बनाना है। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है India will be delivering one of its Kilo class submarine I N Sindhuvir to which nation? Bharat अपनी एक किलो वर्ग की पनडुब्बियों I N S Sindhuvir को किस राष्ट्र को वितरित करेगा? तो हमारे ऑप्शन हैं मालदीव, म्यांमार, मलेशिया, मॉरिशस। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी म्यांमार।
भारत जल्द ही अपनी एक किलो वर्ग की पनडुब्बियों I N S Sindhuvir को म्यांमार नौसेना में स्थानांतरित करेगा। यह एक महत्वपूर्ण कदम होगा क्योंकि यह म्यांमार नौसेना की पहली पनडुब्बी होगी। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है Which nation has granted regulatory approval to its second COVID nineteen vaccine? किस राष्ट्र ने अपने दूसरे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के विनियामक अनुमोदन प्रदान किया है? तो हमारे ऑप्शन है जर्मनी, रसिया, यू एस, India. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी रसिया। चौदह अक्टूबर दो हज़ार बीस को रूस ने घोषणा किया कि उसने अपने दूसरे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन इपीवैक कोरोना को विनियामक अनुमोदन प्रदान कर दिया है। रूस की दुनिया के पहले Covid nineteen vaccine Sputnik V को मंजूरी देने के बाद वैक्सीन को मंजूरी आई है। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है When is Global Hand Washing Day observed? Global hand washing day कब मनाया जाता है? तो हमारे ऑप्शन है October eleventh, October thirteenth, October twelfth, October fifteenth. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी अक्टूबर फिफ्टींथ। पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार बीस को ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे मनाया गया। जागरूकता बढ़ाने के लिए और प्रभावी तरीके से हैंड वॉशिंग के महत्व पर प्रकाश डालने के लिए प्रत्येक वर्ष यह दिवस मनाया जाता है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है Which state of India is setting up the world's largest zinc smelting facilities? Bharat का कौन सा राज्य दुनिया का सबसे बड़ा जस्ता गलाने की सुविधा स्थापित कर रहा है? तो हमारे ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, गुजरात, राजस्थान, केरला। तो इसमें का सही ऑप्शन है ऑप्शन बी गुजरात। गुजरात राज्य सरकार ने तापी जिले के दौसावाड़ा में जिंक स्मेल्टर संयंत्र स्थापित करने के लिए वेदांता समूह के सहायक company Hindustan Zinc Limited H Z L के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। एच जेड एल इसके लिए दस हजार करोड़ रुपए की निवेश करेगा। परियोजना जो दुनिया की सबसे बड़ी जस्ता गलाने की सुविधा होगी। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है What was the profession of Kishore Bhimani who passed away recently? हाल ही में निधन हुए किशोर भीमानी का पेशा क्या था? तो हमारे ऑप्शन है economist, cricketer, film maker, sport journalist. तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट। दिग्गज खेल पत्रकार और Cricket कमेंटेटर किशोर भीमानी का निधन हो गया है, वह अस्सी वर्ष के थे। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ the day की तरफ, जो है Sooronbay Jeenbekov has resigned as the president of which country? Sooronbay Jeenbekov ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में इस्तीफा दे दिया है? तो हमारे ऑप्शन है उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, मंगोलिया, अजरबैजान। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हैं आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया, कीप it up, congratulation, ऐसे ही आंसर देते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe करें और Subscribe करते वक्त वो जो घंटी दिख रही है उसे बजाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी हम नया वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.